नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। और आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं pgdm course के बारे में, post graduate diploma in management, जो कि 2 साल का कोर्स होता है और आफ्टर the graduation हम इसको करते हैं। सो आफ्टर the graduation आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं, लाइक आप MBA भी कर सकते हो, आप pgdm भी कर सकते हो। सो बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं कि मेरे को pgdm करना चाहिए या फिर MBA करना चाहिए। तो दोनों की अलग अलग सिलेबस है, अलग अलग करिकुलम है और अलग अलग रिजल्ट्स भी आपको आफ्टर 2 इयर्स देखने को मिलते हैं। सो मैंने एक वीडियो बनाई थी पहले जिसमें मैंने pgdm और MBA को दोनों को कंपेयर किया था। आप वो वीडियो देख के अपना MBA and pgdm के बीच का डिफरेंस मिटा सकते हैं। सो हम बात करते हैं pgdm के career scope, salary और एलिजिबिलिटी के बारे में, और इसी के साथ साथ हम डिस्कस करेंगे इसमें हमें एडमिशन कैसे लेना होता है। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि pgdm course क्या होता है। pgdm course basically एक डिप्लोमा कोर्स है जो कि एक ऑटोनॉमस कॉलेज के थ्रू कराया जाता है। ऑटोनॉमस कॉलेज का मतलब है कि वो किसी भी यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड नहीं होगा, बस एक AICTE approved होना चाहिए। और ऑटोनॉमस कॉलेज का मतलब ये भी होता है कि वो अपना खुद का सिलेबस डिसाइड कर सकते हैं। इस वजह से pgdm का जो सिलेबस होता है, करिकुलम होता है, वो MBA से फार बेटर होता है, क्योंकि MBA के अंदर आपको same subjects throughout the year पढ़ने को सेम मिल रहे हैं। आज से 10 साल पहले जो टॉपिक्स पढ़ाए जाते थे वही टॉपिक्स आज भी आपको पढ़ने को मिल रहे हैं। तो इस वजह से आपका जो थॉट प्रोसेस होता है, आपके जो स्किल्स होते हैं, प्रॉपरली डेवलप नहीं हो पाते। बुक को पढ़ना अलग बात है, बुक को पढ़ के कुछ करना अलग बात है। सो प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल नॉलेज में बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। सो pgdm course के अंदर आपके प्रैक्टिकल नॉलेज को ज़्यादा एनहेंस कराया जाता है। डे वन से वो फोकस करते हैं कि बच्चा अर्निंग कैसे करेगा, उसको काम क्या करना होता है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज उसको दिखाई जाती है। सो फ्रेंड्स, अब डिस्कस करते हैं pgdm course की एलिजिबिलिटी के बारे में। तो आपके पास ग्रेजुएशन के अंदर 50% मार्क्स होना ज़रूरी है इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए। और एलिजिबिलिटी देखा जाए तो आपके पास स्ट्रीम कोई भी हो, चाहे आपने BA करा हो, BSc करा हो, बीटेक करा हो, BBA करा हो, आप pgdm course के लिए एलिजिबल हैं। तो अब हम बात करते हैं pgdm course के admission process के बारे में। तो सबसे पहले ये कोर्स IIMs ने स्टार्ट किया था, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट ने, जिसमें आपका admission process था कैट के थ्रू, कॉमन एडमिशन टेस्ट के थ्रू ये लोग एडमिशन देते थे। जैसे जैसे इस प्रोग्राम की पॉपुलैरिटी बढ़ी, अदर कॉलेजेस ने भी इस कोर्स को कराना स्टार्ट करा दिया। तो उन्होंने जब इस कोर्स को स्टार्ट किया तो उन्होंने खुद का एंट्रेंस एग्जाम का लेवल बनाया, जैसे कि जैट हो गया, CMAT हो गया, सेट हो गया, कैट हो गया। तो बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम्स हैं जिनको देख के आप अच्छे अच्छे रेप्यूटेड कॉलेजेस के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे भी कॉलेजेस हैं जो विदाउट एनी एग्जाम आपको एडमिशन दे देते हैं। अगर आपके पास 50% आपकी ग्रेजुएशन में, तो आप वहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे भी एडमिशन ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं हमें pgdm course के अंदर क्या क्या सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। सो इसमें हमें managerial economics, finance and accounting, business ethics and communication, basics of marketing, organisational behaviour, statistics and quantitative techniques, IT skill labs, theory of management, management information systems, production and operating management, economics and social sciences, strategic management, research methodology, business law and corporate governance, international business जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ने को मिलते हैं। तो दोस्तों, पहला साल जो होता है आपके PGDM का वो आपका फाउंडेशन ईयर होता है, जिसमें आपकी जितनी भी स्पेशलाइजेशन है सब सेम होती है, सबको कॉमन टॉपिक्स पढ़ने होते हैं, कॉमन सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। जब आप थर्ड सेमेस्टर में आते हो तब आपको अपनी स्पेशलाइजेशन चूज करनी होती है, जिसके थ्रू आपकी क्लास भी अलग हो जाती है और सिर्फ आप अपने फोकस स्पेशलाइजेशंस को पढ़ते हो। सो अब हम डिस्कस करते हैं कि हमें PGDM में कौन कौन सी स्पेशलाइजेशन देखने को मिलती है। आप PGDM in human resource management, marketing, finance, information technology management, international business, operations management, system management, financial management, retail management and banking की फील्ड में स्पेशलाइजेशंस कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, PGDM करने के बाद आपके पास बहुत सारी अच्छी अच्छी जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज होती है, जैसे कि bank jobs, business consultancies, brand and marketing, non profit organisations, personal business, educational institutes, export companies, financial organisations, industrial houses, multinational companies. So in fields में तो आप काम करोगे ही करोगे, साथ ही साथ आप अपना खुद का बिजनेस सेटअप करके या फिर किसी इंस्टीट्यूट के साथ जुड़ के एजुकेशन लाइन के अंदर भी अपना करियर बना सकते हो। बहुत सारे बच्चों के माइंड में ये आता है कि PGDM भी 2 साल का कोर्स है और MBA भी 2 साल का कोर्स है, तो फिर दोनों की फीस में ज़मीन आसमान का अंतर क्यों होता है? क्योंकि PGDM कराने वाले कॉलेजेस होते हैं और MBA कराने वाली यूनिवर्सिटीज़ होती है, जिनका एक जो अमाउंट फिक्स होता है कॉलेजेस का वो UGC के थ्रू होता है। वो अपने करिकुलम के अंदर, सिलेबस के अंदर इजीली चेंजेस नहीं कर सकते और उनको एक डिसाइडेड फी के ऊपर ही काम करना होता है। वेयर एज PGDM क्या होता है, ऑटोनॉमस कॉलेज के थ्रू होता है। ऑटोनॉमस बॉडी अपने डिसीजंस खुद ले सकते हैं, वो अपने जो कोर्सेज हैं उनका करिकुलम, उनका सिलेबस अपने अकॉर्डिंग या फिर ट्रेंड में जो सिलेबस चल रहा है उसके अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। वो अपने कोर्स की जो फीस है उसको भी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो मोस्टली कॉलेजेस PGDM की फीस 5 to 6 lakh, 6 to 7 lakh या फिर बहुत सारे कॉलेजेस की फीस 11 लाख तक भी होती है। ये आपको मैंने पर ईयर की फीस बताई है। सो 9 लाख पर ईयर, 11 लाख पर ईयर इतनी फीस PGDM में देखने को मिलती है। बट इसका रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छा होता है। सो अगर आप सैलरी पैकेज की बात करते हो तो एट the end आपको 7 to 14 lakh per annum का पैकेज आराम से मिल जाता है। और उन्होंने एवरेज अगर हम देखते हैं तो 7.4 लाख का एवरेज सैलरी पैकेज आपको PGDM करने के बाद इजीली मिल जाता है। और इसका रिकॉग्नाइजेशन सेम एज MBA होता है। आप ये मत सोचो कि ये एक डिप्लोमा है और ये मत सोचो कि डिग्री की ज़्यादा वैल्यू होती है। बहुत सारी जगहों पे अब ये मिथ हट चुका है।
Diploma is equal to MBA। अगर डिप्लोमा वाले पर्सन के पास ज़्यादा स्किल्स है MBA वाले से, तो डिप्लोमा पर्सन को ज़्यादा इक्वलेंस मिलती है, प्रायोरिटी मिलती है। So PGDM is better for you. अगर आपने MBA का डिसीजन बनाया है तो MBA is good for you as well. दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट है, क्वेरी, आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और इसी तरीके के एजुकेशनल कॉन्टेंट के लिए बने रहिए हमारे चैनल Higher Education के साथ। Thank you so much.